वेलकम गाइज, आज के क्लास में हम लोग जो है measurement of time पर चर्चा करेंगे। इसके पिछले वाला क्लास में हम लोगों ने बात किया था मेजरमेंट ऑफ मास के बारे में, और उससे पिछले वाले क्लास में आ, रेंज और ऑर्डर देखा था हमने लेंथ का ना। चलो ठीक है, आज हम लोग टाइम के मेजरमेंट पे चर्चा करते हैं। तो बहुत सिंपल सा चीज़ है, बहुत छोटा सा चीज़ है। हम लोग ऐसे भी जनरली जानते हैं कि जो टाइम है उसको मेज़र करने के लिए जो स्टैंडर्ड यूनिट इस्तेमाल किया जाता है वर्ल्ड वाइड, जो ऐसा इसका यूनिट है आ, वो क्या है, ऐसा यूनिट इसका सेकेंड है ना। सभी जानते हैं हम लोग, आजकल सेकेंड में ही नापा जाता है, ठीक है। बहुत पुराने समय में आ, इसको टाइम को नापने के लिए बहुत लोग अलग-अलग तरीका तरह का घड़ी वगैरह का इस्तेमाल करते थे। कुछ लोग का था कि इस तरीके से आ, क्या किए, पेंसिल को या पेन को ऐसे गाड़ दिए किसी लकड़ी को, उसके बाद जब भी सूरज पार होता था तो इसका परछाई ऐसे करके घूम जाता था ज़मीन पे जो पड़ता था, तो उसके हिसाब से फिर कितना घुमा उसके हिसाब से टाइमिंग वगैरह लोग किया करते थे। कभी रेत वाली घड़ी आई कि रेत वाली घड़ी को ऐसे पलट दिए, जितना देर में एक बार रेत ऊपर से नीचे आ जाएगा वो एक मिनट या फिर सिक्सटी सेकेंड, ऐसे कर करके कर करके सोचा जाता था। फिर बाद में मोमबत्ती वगैरह का भी जो है आ, ये आया, क्लॉक आया, जिसके बारे में आया सोचा गया कि मोमबत्ती इतना जल जाएगी मतलब इतना समय हो गया, और इतना जल जाएगी तो इतना समय हो गया। इस तरीके से भी ढेर सारा घड़ी वगैरह का निर्माण हुआ। जो भी पढ़ाने वाले हैं उसका जो पीडीएफ है वो हर बार की तरह डिस्क्रिप्शन में आपको उसका पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा, तो आपको सिर्फ समझने पे फोकस करना है, ठीक है। जब सारा वीडियो ख़त्म हो जाए उसके बाद आप डिस्क्रिप्शन से पीडीएफ निकाल करके उसका नोट्स बना लेना। देखो ज़रा साहब, आज हम लोग बात करेंगे एक cesium atomic clock के बारे में। क्या चीज़ है cesium atomic clock, उसमें बहुत अच्छा से टाइमिंग वगैरह का पता चलता है, एक सेकेंड परफेक्ट क्या है, सब कुछ चर्चा करेंगे। पहले समझते हैं ज़रा सा, धीरे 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 कैसे कैसे करके घड़ी का इन्वेंशन हुआ, ये सब चीज़ को हम लोग को थोड़ा बहुत आज कहानी ही है बस, तो वही सुनना है। बहुत पहले के समय में क्या किया जाता था, सबसे पहले आ, क्या किया गया, एक पेंडुलम वाला जो घड़ी है उसका निर्माण हुआ था ना, कि जैसे यहाँ पर है छोड़ देंगे तो छोड़ने के बाद ये पेंडुलम यहाँ जाके फिर वापस यहाँ आ जाएगा। जैसे यहाँ से छोड़े, यहाँ गया, जाके यहाँ आया, ठीक है। तो एक बार यहाँ से जाके यहाँ तक आने में जितना समय लगेगा उस समय को बोल दिया गया एक सेकेंड, यहाँ जाके यहाँ आने में।
ना, यहाँ से गया यहाँ, फिर वापस यहाँ आया, इसमें जितना समय लगा उसको क्या बोल दिए, एक सेकेंड। ठीक है, ऐसा करके पहले चल रहा था काफ़ी टाइम तक। फिर धीरे धीरे इसमें कुछ समस्या आने लगा। क्या समस्या आने लगा वो समझ लो आप। जैसे कि यहाँ मान लो इंडिया का साइंटिस्ट है, अमेरिका का साइंटिस्ट है, लोग के बीच में अगर कम्युनिकेट करना है, उस समय तो उतना फ़ोन नहीं था, सब कुछ नहीं था, मगर फिर भी अगर क्या बोलते हैं यहाँ का कोई आदमी है और कहीं दूर जगह का आदमी है, ठीक है, सब चाहता है क्या कि हम जो घड़ी बनाए तो उसी के हिसाब से सब एक जैसा, सबका समय तो एक जैसा रहे तब ना भाई। यानी अगर मेरे लिए एक सेकंड का पीरियड इतना है तो दूसरे के लिए भी एक सेकंड उतना ही समय होना चाहिए, किसी तीसरे आदमी के लिए भी एक सेकंड उतना ही होना चाहिए, तब ना आपस में आदमी बात कर सकेगा भाई कि हम जो सोते हैं वो इतना हज़ार सेकंड सोते हैं, हम सोते हैं इतना सौ सेकंड सोते हैं, या हमको खाना खाने में मात्र इतना सेकंड लगता है ना। तो ये सब चीज़ है, लोग कम्युनिकेट कर सके, टाइम का सही प्रॉपर यूज़ कर सके, तो उसके लिए सबके लिए समय एक जैसा होना चाहिए। यानी एक सेकंड का पीरियड अगर इतना हुआ एक आदमी के लिए तो दूसरे के लिए भी एक सेकंड का पीरियड उतना ही होना चाहिए, नहीं अलग अलग हुआ तो दिक्कत है। तो पेंडुलम वाला घड़ी में क्या समस्या आ गया, जब बनाया गया तो ये चल रहा था बहुत टाइम तक, लेकिन कि यहाँ से छोड़ो यहाँ तक जाके वापस यहाँ तक आ जाएगा, वो जितना समय होगा वो एक सेकंड होगा। इसी तरीके से अगर साठ बार ऐसे कर लिया तो वो एक मिनट, और साठ गुना साठ बार किया क्या हो गया, वो एक घंटा हो गया, इस तरीके से। तो ठीक है, ये चीज़ चला। तो फिर दिक्कत क्या आया, दिक्कत ये आया कि एक आदमी मान लो बनाया, आ, ये जो पेंडुलम है वो पेंडुलम कैसा है भाई, एक मीटर लंबा है और इसमें एक केजी का यहाँ पे बॉब या चीज़ लटका हुआ है और उसको इस तरीके से छोड़ दिए, झुला रहे हैं तो वो ऐसा है। अब दूसरा है, दूसरा भी अगर घड़ी बनेगा यानी पेंडुलम बनेगा तो उसमें भी एक मीटर ही लेंथ लेना पड़ेगा, एक के जी, लेकिन एक का चीज़ और दूसरे का आप चाहे कितना भी एक जैसा दूसरे का कॉपी करना चाहोगे तो सेम टू सेम नहीं हो सकता, कुछ ना कुछ वो या तो वजन में या तो लंबाई में फ़र्क आ ही जाएगा दो अलग अलग घड़ी में, जिसके वजह से जो ये जो टाइम है ना, यहाँ जा करके यहाँ तक आने का ये टाइम, ये टाइम कुछ ना कुछ स्लाइटली हल्का ही सही डिफर कर जाएगा। और क्या होता था पेंडुलम वाला सिचुएशन में, ये किस पर, ये ऐसे छोड़े तो ये यहाँ गया नीचे, तो यहाँ नीचे गया तो ये नीचे की तरफ क्यों आया भाई, एम जी फोर्स की वजह से, ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। नाइन्थ क्लास में शायद पढ़े होंगे आपने। छोड़ेंगे तो ये नीचे इधर की तरफ आएगा ना, इधर ज़मीन है यहाँ पे लटकाए हुए हैं पेंडुलम को, तो ये इधर आएगा तो ये क्यों आएगा, नीचे की तरफ एम जी ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है, वही इसको इधर खींचेगा। पढ़ेंगे हम लोग आगे के चैप्टर्स में।
तो ये अर्थ की वजह से ही ना आ रहा है, अर्थ ही जो इसको खींचा उसकी वजह से ना। तो अलग अलग जगह पर जो नीचे की तरफ जो फोर्स लगता है ना जी का मान, वो अलग अलग होता है। तो पहाड़ वहाड़ पे चल जाओगे तो वहाँ पे तो दिक्कत है, समस्या है, वहाँ पे जी का मान अलग अलग हो जाएगा, तो वहाँ पे अलग समय, वहाँ पर जो है यहाँ जाके यहाँ तक आने में लगने वाला समय अलग हो जाएगा। तो इसलिए ना बहुत बार क्या कहते हैं डिफर हो जा रहा था समय। तो इसलिए क्या किया गया, एक सही पैमाना चुनने के लिए आदमी और थोड़ा सा खुद को डेवलप किया कि नहीं भाई ये एक सेकंड है, ये यहाँ से जाके यहाँ तक वाला एक सेकंड अगर चलाएंगे ना तो पहाड़ पे फिर क्या कहते हैं यही टाइम पीरियड बदल जाएगा, थोड़ा स्लो हो जाता है, फिर नीचे ज़मीन पे जाएंगे तो अलग हो जाएगा। तो भाई हर जगह सेम होना चाहिए ना, चांद पे भी चले गए तो एक ही जैसा होना चाहिए ना टाइम पीरियड, वहाँ तो और ज़्यादा स्लो हो जाएगा वहाँ, ये सब दिक्कत है। तब क्या होता है, क्या किया गया फिर बाद में क्या बोलते हैं, आ, खोज हुआ एक सिलिकॉन ऑक्साइड जिसको कि क्वार्ट्ज के नाम से जाना जाता है, और S I O two, S I O two silicon oxide है ये, जिसको कि क्वा, क्या क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज भी बोला जाता है। ये क्वार्ट्ज क्या हुआ भाई, तो घड़ी सब पे देखते होगे लिखा रहता है क्वार्ट्ज इस तरीके से, कभी ना कभी नोटिस किए होगे शायद अगर तो। तो क्वार्ट्ज एक ऐसा मटेरियल है ना जो कि क्या होता है, जैसे मान लो ये क्वार्ट्ज है, अब क्या करोगे इससे अगर करंट पास कराएंगे तो करंट पास कराते हैं ना इस क्वार्ट्ज से, तो ये क्या होता है ना वाइब्रेट करता है, ठीक है, ये वाइब्रेट करेगा। तो ये जो वाइब्रेशन होता है ना इसमें, वो वाइब्रेशन क्या बोलते हैं, एक सेकेंड में ये बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ बार वाइब्रेट करता है, ठीक है। तो यहाँ का जो इंडियन लोग हैं ये लोग भी एक ये क्वार्ट्ज को इस तरीके से काम किए, करंट पास करेगा तो ये इतना बार वाइब्रेट करेगा, तो समझ गए अच्छा हाँ ये इसमें एक फैसिलिटी होता है कि उससे करंट पास करने से क्वार्ट्ज जो है वो हल्का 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 वाइब्रेट करता है। तो वाइब्रेट करना मतलब यहाँ जाके वापस यहाँ जाना, यही ना, यहाँ गए यहाँ यहाँ, ये ना, ये ना वाइब्रेशन हो रहा है, इसका मतलब वाइब्रेशन हो रहा है बहुत थोड़ा सा ही होता है, एकदम हल्का सा एम्पलीट्यूड के साथ, एकदम ऐसे करके हल्का सा। तो जो वाइब्रेशन होगा तो मतलब यहाँ जाके जाके आना, जाके आना, तो यानी उतना सारा ऑसिलेशन, उतना बार ऐसे ऐसे दोलन हुआ उसमें, ऐसे ऐसे गति किया, यहाँ से जाके यहाँ आया, कितना बार, इतना बार जाता है, कितना देर में, इन वन सेकेंड में। अभी जो भी हम लोग समय इस्तेमाल करते हैं ना उसमें क्या है कि इतना बार वाइब्रेशन होगा तो वो जो समय होगा वो कहलाएगा एक सेकंड। तो लोग ये सब भी बहुत टाइम तक ये प्रचलन में चलता गया। आज भी क्वार्ट्ज वाला घड़ी लोग इस्तेमाल करते हैं कंप्यूटर में, ये सब डिवाइस वगैरह में जो है ना क्वार्ट्ज वाला ही घड़ी का इस्तेमाल होता है, उसमें करंट पास होता है, फिर ये क्वार्ट्ज हिलता है, वाइब्रेट करता है, और इतना बार वाइब्रेट करेगा ना तब वो जो समय है वो एक सेकेंड होगा। जब भी इतना बार वाइब्रेट करेगा एक सेकेंड, जब भी इतना बार वाइब्रेट करेगा एक सेकेंड, ठीक है ऐसा। अच्छा कभी कभी देखे हो घड़ी में टाइम कभी कभी स्लो हो जाता है, कभी चल रहा है चल रहा है घड़ी मेरा थोड़ा पीछे हो गया, बाद में घुमा के उसको मिलाना पड़ता है। कभी कभी देखे होगे टाइम खड़ा भी हो जाता है। तो उसके पीछे का क्या कारण है ना वो समझो।
कि अक्सर तो ये करता ही है इतना बार, बार वाइब्रेशन एक सेकंड में इतना, तो लोग समझ गया इसी चीज़ को एक टाइम दे दिया भाई कि इतना वाइब्रेशन अगर सीजियम करेगा, सीजियम बोलते हैं, क्वार्ट्ज करेगा, क्या बोलते हैं, जितना देर में करंट पास करने के बाद, वही समय कहलाएगा क्या मेरा एक सेकेंड, वही समय एक सेकेंड कहलाएगा जितना देर में ये इतना बार वाइब्रेट करता है। तो फिर सब लोग इसी चीज़ को पैमाना मान करके एक सेकेंड का डेफिनेशन सब चलने लगा बहुत टाइम तक ये। खैर अभी भी बहुत जगह तो एक सेकंड के लिए ये वाला चीज़ तो खैर इस्तेमाल होता है, बहुत जगह घड़ी में क्वार्ट्ज वाला सिस्टम चल रहा है, हैंड वाला घड़ी सब में भी ये सिस्टम चल रहा है, ठीक है, कि करंट पास किया इतना वाइब्रेशन हुआ तो एक सेकंड वो काउंट हुआ, ऐसे ऐसे कर करके उसमें कंप्यूटर सब जगह। अब एक बात सुनो, इसमें भी लेकिन थोड़ा सा ना खराबी है कि टेम्परेचर जब बहुत ज़्यादा बढ़ेगा घटेगा ना, तो ऐसे सिचुएशन में ना इसमें भी थोड़ा सा डिमेरिट आ जाता है। कभी-कभी एक ही सेकंड में ये टेम्परेचर बढ़ता उठता है, तो कभी-कभी ये एक ही सेकंड में बत्तीस हज़ार सात सौ क्या बोलते हैं मान लो अस्सी वाइब्रेशन कर दिया, इतना बार वाइब्रेट करता है प्रति सेकंड। कभी-कभी टेम्परेचर कम है, कभी-कभी बत्तीस हज़ार सात सौ क्या बोलते हैं मान लो चालीस बार ही वाइब्रेट किया प्रति सेकंड, तो इस स्थिति में तो घड़ी स्लो हो गया ना, और इस सब स्थिति में क्या हो गया, घड़ी फास्ट हो गया। तो ऐसा भी हो जाता है कभी कभार। लेकिन देख रहे हो बत्तीस हज़ार सात सौ अस्सी हुआ, बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ में बत्तीस हज़ार सात सौ अस्सी हो गया, यानी बारह, बत्तीस हज़ार सात सौ इतना के सामने बारह तो बहुत थोड़ा सा एरर हुआ ना, बारह बार का वाइब्रेशन में गलती होना तो बहुत थोड़ा सा ही है। बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ रुपया के सामने तुम बारह रुपया किसी को दान दे सकते हो, थोड़ा सा कम ही है, ठीक है। तो इतना ज़्यादा वाइब्रेशन के सामने मान लो बारह तेरह दस पंद्रह को नेग्लेक्ट करके काम चल रहा है, घड़ी में सब जगह यूज हो रहा है, ठीक है, चलता है। लेकिन क्या है ना कि यही छोटा सा जो क्या बोलते हैं डिफरेंस है, ये परफेक्टनेस है, इससे थोड़ा कम या ज़्यादा कभी कताल हो जाता है, तो ये लेकिन फिर भी ऑलमोस्ट तो लगभग तो परफेक्टनेस है, इसके आसपास ही है ना दोनों, टेम्परेचर कम हो या ज़्यादा हो तो। तो ये घड़ी बहुत टाइम तक तो चल रहा था और अभी भी चलता है बहुत जगह। लेकिन क्या है कहानी कि इतना सा छोटा मोटा एरर हाथ उठ के घड़ी में इधर उधर कंप्यूटर पर में सब जगह चल जाएगा, लेकिन अगर मान लो हमको मिसाइल विसाइल लॉन्च करना है कहीं पर, तो वहाँ पर तो टाइमिंग का एकदम परफेक्टनेस होना चाहिए कि इतना सेकेंड पॉइंट, इतना पॉइंट, इतना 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 सेकेंड, यानी one point zero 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 two second के बाद मिस जो क्या बोलते हैं यहाँ से जो सैटेलाइट भेजा गया उसको इधर तीन डिग्री मुड़ना है, तभी जाकर के वो मंगल ग्रह पे जाएगा, नहीं तो वो किसी और ग्रह पे पहुंच जाएगा, कहीं और चला जाएगा, विलुप्त हो जाएगा। तो टाइमिंग का एकदम और एक्यूरेसी हम लोग को चाहिए, मतलब हल्का सा भी थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हल्का हल्का ही सही होता है। इतना वाइब्रेशन को काउंट करके एक सेकंड बोलता है, या फिर इतना वाइब्रेशन को एक सेकंड, या इतना वाइब्रेशन को एक सेकंड, तो इससे और इसमें बहुत ज़्यादा का फ़र्क नहीं है।
चलता है बहुत जगह इस्तेमाल, लेकिन हमको चाहिए और एक्यूरेसी, एकदम एक्यूरेट भाई, zero point zero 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 one second एकदम परफेक्ट होना चाहिए। और एक्यूरेसी के लिए हम लोग क्या किए, पेंडुलम से ज़्यादा एक्यूरेसी ये देता है क्वार्ट्ज वाला, उससे ज़्यादा एक्यूरेसी क्या देगा भाई? तो एक चीज़ और है जो कि समझ में नहीं आता होगा, बहुत लोग पढ़ते होंगे बुक वगैरह, तो क्या होता है, एक सीजियम एटम होता है, cesium C one thirty three. Caesium atom में क्या होते, क्या खासियत है इसका, क्या है उसके बारे में हम बता देते हैं। स्क्रीनशॉट ऐसे लेना चाहो तो ले लो, पीडीएफ का लिंक तो आपको डिस्क्रिप्शन में है ही, थोड़ा बहुत हम मिटाएंगे इसको, ठीक है। क्या चीज़ है भाई, ये बहुत खास चीज़ है, इसको बढ़िया से समझो, ऐसे समझ में नहीं आता है किसी को भी। देखो अब ये सीजियम एटम में क्या है, सीजियम का ये है, यहाँ पे न्यूक्लियस है, ठीक है, न्यूक्लियस इसका नाभिक है, उसके चारों तरफ ये ग्राउंड स्टेट हो गया, यानी पहला के एल एम एन है ना, के है, एल है, एम है, एन है, ये सब शायद केमिस्ट्री में सुने होंगे, इस तरीके से ऑर्बिट होता है ना, ये ग्राउंड स्टेट है और ये हो गया फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट ना। खैर छोड़ो, तो ये जैसे मान लो अगर एकदम सिंपल भाषा में इसको समझाने का कोशिश करते हैं हम, देखो जरा सा, जैसे कि इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर है, ठीक, अभी इसमें घूम रहा है, हम एक एग्जांपल के लिए ये ग्राउंड स्टेट है, ग्राउंड स्टेट है, तो यहाँ पर क्या किया गया, मान लो इसको गर्म किए, हाँ गर्म ही किया जाता है इसको, असलियत में गर्म किया जाता है। तो सीजियम का, सीजियम एटम का, नोट्स में सब कुछ है डिटेल में आपको, सीजियम एटम को क्या किया, गर्म किए, गर्म करेंगे भाई तो इसका जो इलेक्ट्रॉन है उसका एनर्जी लेवल तो बढ़ेगा, हाई हो जाएगा। जैसे एनर्जी लेवल हाई होगा तो यहाँ से जंप करके ये अपर ऑर्बिट में चला जाएगा, जैसा कि आपने क्लास 11th केमिस्ट्री पहला चैप्टर एटॉमिक स्ट्रक्चर में फिजिकल में आपने पढ़ा होगा अगर, तो ठीक है। तो एटम के साथ ऐसा ही होता है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को गर्म किया हुआ अपर ऑर्बिट पे चला गया। अब उसके बाद अगर इसको छोड़ दिया जाए तो ये क्या होगा, ये ठीक है यहाँ तक हो गया। अब मान लो इसको कोई मैग्नेट वगैरह लगा करके इसको बाहर खींच लिया जाता है, बाहर खींचते हैं जैसे ही, तो जैसे ही बाहर खींचे तो इसके पास तो हाई एनर्जी है ही, तो थोड़ा देर में ये ठंडा होता है, अपना एनर्जी ये लूज़ करता है। या ये उस सिंपल भाषा में कहे तो गर्म किए तो ये इसका एनर्जी, ये इलेक्ट्रॉन जंप किया, एनर्जी इसका कुछ न कुछ ज़्यादा हो गया। थोड़ा देर के बाद अगर मान लो इसको फिर ये अलग अलग भी है, अगर, अ, किसी मैग्नेट से इसको बाहर फिर खींच लिया जाता है, ठीक है, मान लो ये यहाँ पर है, अब ये थोड़ा देर में तो एनर्जी इसका पहले से जितना था, अब फिर बाद में ये एनर्जी को क्या करेगा, डाउन करेगा, रिलीज़ करेगा। जैसे मान लो एक लोहा है, लोहा को, गोला को आप गर्म कर दो, छर छर्रा वगैरह कुछ को गर्म करो, उसके बाद हटा दो उसको, तो क्या करोगे, आग में से निकाल के हटा दो। अभी जब तक यहाँ पे टच में है तब तक तो आग में है, हटा, जैसे हटेगा लोहा का छर्रा तो एकदम लाल लाल रहता है, धीरे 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 ठंडा हो जाएगा और रोशनी रेडिएट करता है ना लाइट, उसी तरीके से ये इलेक्ट्रॉन भी अपने चारों तरफ ई एम वेव रेडिएट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर यह यूँ कहें ऐसा भी हो सकता है, या फिर इलेक्ट्रॉन इसमें से जंप करके वापस जब इसमें आएगा, अगर आग नहीं है तो जैसे ही वापस आएगा, ये भी सिचुएशन कहा जा सकता है। वापस आने का मतलब एनर्जी इसका लो होना। तो जैसे खैर मैग्नेट से इसको खींचे, एनर्जी ये क्या किया, ठीक है, इसका हाई एनर्जी है। अब ये क्या करेगा, एनर्जी को रिलीज़ करेगा। कैसे एनर्जी रिलीज़ करके थोड़ा सा इलेक्ट्रॉन ठंडा आएगा, जैसे कि लोहा का छर्रा है, गर्म से निकाल दिए तो फिर अब धीरे धीरे ठंडा आएगा तो बाहर रोशनी भी हल्का हल्का लाल लाल नज़र आता है, तो रोशनी है ना निकाल रहा है और गर्मी भी बाहर फेंकता है। तो उसी तरीके से ये इलेक्ट्रॉन भी बाहर क्या किया, एनर्जी फेंकेगा और ईएम वेव के रूप में फेंकेगा। ईएम वेव का मतलब होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव यानी कि इसको विद्युत चुंबकीय तरंग भी बोलते हैं, वेव, इंफ्रारेड, ये रे वो रे, ढेर सारा। तो जब ये जो फेंकेगा ना, ये जो वेव बाहर निकालेगा, ये जो ईएम वेव बाहर निकालेगा, उस वेव का कुछ ना कुछ फ्रिक्वेंसी होगा, उस वेव का कुछ ना कुछ फ्रिक्वेंसी होगा। यानी कि ये जो वेव निकालता है वो वेव का फ्रिक्वेंसी होने का मतलब वो वेव भी ऑसिलेट करता हुआ बाहर निकलेगा, यानी इस तरीके से वाइब्रेशन के साथ बाहर निकलेगा वो वेव। ये जब ठंडा होगा तो वेव बाहर निकलेगा। और ये जो वेव का जो ऑसिलेशन है, ये जो एक बार वेव जो चलता है ऐसे ऐसे ऑसिलेट करता है ना, तो ये जो ऑसिलेट करता है ना जब ये वेव, तो ये एक सेकेंड में ये हर बार हर जगह, चाहे तुम कहीं भी चले जाओ, एक सेकेंड यानी उसी टाइम पीरियड में ये जो वेव जो ऑसिलेट होगा, जब इलेक्ट्रॉन को ये गर्म किया, इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया, ठंडा होने के बाद जो ईएम वेव निकालता है, एनर्जी रिलीज किया अपना, एनर्जी को रिलीज किया ईएम वेव के रूप में, जैसे लोहा का गोला को कहीं आग से बाहर निकाल के छोड़ दो तो अपना एनर्जी को रिलीज करता है ना, तो एनर्जी जब रिलीज करता है तो लाइट निकलता है, तो लाइट एक लाल लाल रोशनी निकला ना भाई, तो वो क्या है, ईएम वेव है ना, तो उसका कुछ ना कुछ वेवलेंथ होगा, फ्रिक्वेंसी होगा, हाँ आवृत्ति होगा। तो खैर यहाँ पर जो ये जो ईएम वेव सब बाहर निकाल रहा है ये अपना, ताकि ठंडा जाए, हम एनर्जी डाउन हो जाए उसके लिए, तो ये क्या करता है, जो ईएम वेव निकालता है उस वो ईएम वेव का जो ऑसिलेशन हो रहा है, यानी कि यहाँ से शुरू किया गया, यहाँ आया, एक बार गया, फिर यहाँ आया, दो बार, तीन, चार, पाँच ना, तो पाँच ऑसिलेशन यहाँ दिखाएँ। उसी तरीके से कितना ऑसिलेशन होता है वेव का, उस वेव का, उस वेव का oscillation nine one nine two six three three one seven seven zero, क्या आते हैं इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़, और क्या आते हैं ये तो उन्नीस करोड़, ये नौ, और क्या आते हैं नौ सौ उन्नीस करोड़ छब्बीस लाख इकतीस हज़ार सात सौ सत्तर, यानी इतना बार वेव ऑसिलेट करेगा जितना समय में, उसी समय को एक सेकंड बोला जाता है। एक सेकंड में इतना बार ऑसिलेट कर जाता है। जैसे कि ये ये जो था क्वार्ट्ज बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ बार वाइब्रेट करता था ना, तो उसको यानी कि जितना बार, इतना बार ये वाइब्रेट करेगा तब जाके एक सेकेंड। उसी तरीके से ये सीजियम एटम में क्या है कि जो ये इलेक्ट्रॉन जो ईएम वेव निकालेगा वो ईएम वेव जितना बार ऑसिलेट करेगा, कितना बार, इतना बार ऑसिलेट करेगा ईएम वेव का ऑसिलेशन, तब वो जो समय होगा वो समय कहलाएगा, ईएम वेव को उतना बार ऑसिलेट करने में जो समय लगता है वही समय कहलाता है क्या मेरा, एक सेकेंड। तो अब ये जो सीजियम एटम था ना, सीजियम ही क्यों लिए, बाकी हाइड्रोजन वगैरह और भी बहुत सारा चीज़ में भी यही कहानी हो सकता था। तो सीजियम लेने का क्या है ना कहानी कि चाहे तुम मंगल ग्रह पे चल जाओ, चाँद पे चल जाओ, कहीं भी चले जाओ, चाहे कितना भी गर्मी धूप बरसात कुछ भी हो, सीजियम में यही रहता है हमेशा कहानी। सीजियम एटम में कहानी हमेशा इतना ही रहेगा, यानी कि इतना ही बार, इतने ही बार वो वेव ऑसिलेट करेगा जो वेव बाहर निकल रहा है। एक जितना समय, इतना समय, इतना बार ऑसिलेशन करने में जितना समय पृथ्वी पे लग रहा है, इतना बार ऑसिलेशन करने में वेव को चाँद पर भी उतना समय, मंगल ग्रह पर भी उतना समय। तो इसलिए डिफाइन कर दिया गया कि इतना बार ऑसिलेशन जो होगा ना इस इजेक्टेड ईएम वेव का, वेव का जो ऑसिलेशन इतना बार होने में जितना समय लगेगा उसको एक सेकंड बोलेंगे। और ये हर जगह एक ही जैसा होता है, ठीक है। इसमें भी थोड़ा बहुत खराबी आता है, लेकिन वो खराबी इतना नगण्य है कि इसके सामने मान लो कभी ये हो जाएगा क्या, कभी सत्तर है ना, कभी हो जाएगा nine one nine two six three one seven eight zero, मान लो इतना हो जाएगा। कभी उतने ही समय में कभी इतना बार तो कभी इतना बार हो जाता है। तो इतना और इतना में तुम देखो तो फर्क कितना का है, दस का, यानी इतना रुपया के सामने दस रुपया का औकात है कहीं नहीं ना है। तो अगर मान लो क्या आते हैं इतना हो गया, या फिर कभी इतना से इतना सिक्सटी हो गया, यानी कि कितना, इतना में दस, थोड़ा सा स्लो हुआ, तो जी थोड़ा सा भी स्लो हुआ ना तो भी ये फ़र्क हमको तब पता चलेगा, एक सेकंड का फ़र्क भी हमको तब, अगर इतना सा कभी एरर होता है कभी कताल भी, और अगर हुआ भी ना तो जो घड़ी जो स्लो होगा एक सेकंड के लिए भी, तो उस एक सेकंड के लिए भी स्लो होने में कम से कम दस करोड़ साल लग जाएगा, तब जाकर के एक सेकंड का फ़र्क पैदा होगा, तब तक तो हम लोग ख़त्म हो चुके होंगे। आइए यहाँ पर इसमें क्या कहते हैं, वाइब्रेशन की वजह से थोड़ा बहुत मिस्टेक आता है, दो चार दिन में, दस दिन में, पंद्रह दिन में क्या कहते हैं, या एक महीना के बाद थोड़ा सा एक आध सेकंड का आगे पीछे या कुछ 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 दिन में हो जाता है, लेकिन इसमें दस करोड़ साल लग जाएगा कम से कम एक सेकंड का एरर आने के लिए। तो ये बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी है इसमें। खैर अभी भी और भी ज़्यादा चीज़ खोजा जा रहा है कि इससे भी एक्यूरेट कुछ आ जाए, ठीक है। खैर छोड़ो, वो बात की बात है। तो हम लोग सारा चीज़ को लिख चुके हैं। वन सेकेंड टाइम को भी अगर चाहे तो डिफाइन कर सकते हैं। कैसे डिफाइन करेंगे, पीडीएफ में दिए हुए भी हैं कि it is the time in which Ejected EM wave, ejected EM wave oscillate इतना टाइम्स, इतना बार ऑसिलेट करता है ना जितना समय में during transition of electron from ground state of caesium atom. यानी सीजियम एटम के ग्राउंड स्टेट से निकलने वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो जब क्या कहते हैं अपना ईएम वेव को रेडिएट करता है एनर्जी रिलीज करने के लिए, तो उसका जो ऑसिलेशन हो रहा है, इतना ऑसिलेशन होने में जितना समय लगेगा उसी को एक सेकेंड कहेंगे। पीडीएफ में आपको अच्छे तरीके से हम डिफाइन करती है, ठीक है। ये सब चीज़ आपको ध्यान रखना है। जितना भी बात हम बोले हैं टोटल वर्ड टू वर्ड आपको पीडीएफ में मिल जाएगा अच्छे तरीके से, जैसे कि आप बाकी का नोट्स बना रहे हो उसी का आगे का भी बनाओ, ठीक है। और क्या कहते हैं, ध्यान रखो, पढ़ाई करो अच्छे तरीके से, अपने दोस्तों लोग में भी क्या कहते हैं इसको शेयर करो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश करो। Bye bye, best of luck. मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में, जिसमें कि हम लोग आ, बात करेंगे एरर वगैरह के बारे में, एरर इन मेजरमेंट। ये थोड़ा बहुत एरर वगैरह का नाम खुला ना यहाँ से, तो आगे हम लोग error analysis, error in measurement, NCERT का टॉपिक देखे हुए, तो उस पर चर्चा करेंगे। फिर उसके बाद आगे है सिग्निफिकेंट फिगर है, सब कुछ सारा चीज़ धीरे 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 चलते चले जाएगा। Bye bye, best of luck. NCERT का सोल्यूशन करो, ठीक है, वो सब बनाओ। Bye bye.